इस बार ना gurunanak jayanti पे मैं ना एक चीज़ बहुत ज़्यादा मिस करने वाला हूँ, जो कि है गुरुद्वारे का langar. एंड उस langar का सबसे एक इम्पॉर्टेंट पार्ट जो है वो है kada prasad. वैसे ये वीडियो तो kada prasad की रेसिपी के बारे में ही है, पर जो गुरुद्वारे का टेस्ट है ना kada prasad का, वो शायद मैं रेप्लिकेट घर पे कभी भी नहीं कर सकता। और जो नॉर्मल kada prasad है वो इनकम्प्लीट है अरदास के बिना। वैसे इस पैंडेमिक में बाहर निकलना तो थोड़ा मुश्किल है, पर मैं अपने व्यूअर्स के लिए इस gurunanak jayanti पे kada prasad की बहुत ही आसान और डिलीशियस रेसिपी लेकर आया हूं। और मेरे तरफ से ये कोशिश है, मैं अपने वीडियो से ये कोशिश करना चाहता हूं कि मैं लोगों के बीच थोड़ी सी स्वीटनेस स्प्रेड कर सकूं। वैसे सभी को gurunanak jayanti की लख लख बधाइयाँ। और मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं exotic palate the food bears of Bhopal. और आज हम बनाने वाले हैं kada prasad. वैसे आगे बढ़ने से पहले चैनल को करें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। लाइक आप बाद में भी कर सकते हैं, पर आप चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और hit the bell icon to get notified. And बिना टाइम वेस्ट करें वीडियो को शुरू करते हैं। kada prasad बनाने के लिए ना पांच चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, चार इंग्रेडिएंट है, पर एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि है कढ़ाई। Because kada prasad का जो नाम है वो सिर्फ कढ़ाई की वजह से ही पड़ा है, क्योंकि ये जो प्रसाद है, ये जो डेजर्ट है, जो मिठाई है, ये जो halwa है, ये कढ़ाई में ही बनती है। और कढ़ाई की इसलिए इतनी महत्व है इस पूरे प्रोसेस में, इस पूरे मिठाई को बनाने में। सो kada prasad बनाने के लिए जो पांच चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है कढ़ाई ऑब्वियसली, घी, पानी, शक्कर और आटा। That's it. Kada prasad इतना ही बेसिक है और इससे ज़्यादा kada prasad बनाने में शायद और कुछ भी नहीं लगता, और कुछ भी नहीं, इतना बेसिक, इतना इजी। तो मैंने अभी कढ़ाई को करने गर्म करने के लिए रख दिया है, ये गर्म हो जाएगी तो इसमें हम प्रसाद बनाना चालू करते हैं जो हमारा halwa है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, तो हमको जो मेजरमेंट है वो सिर्फ एक कप का रखना है। आप कोई भी घर पे एक कप ले लीजिए, मैंने ये कप लिया है जैसे कि आप देख सकते हैं, तो मैंने ये वाला कप लिया है। तो इसी का जो फुल कप मेजरमेंट है, मैंने हर एक हर एक आइटम में मैंने हर एक आइटम में इसी की फुल कप मेजरमेंट रखी है, जो कि वो घी भी एक ही कप समान है, पानी भी एक कप समान है, शक्कर जो है वो भी एक कप समान है और जो आटा है वो भी एक ही कप समान है। तो अब मैं थोड़ा इसको गर्म कर लेता हूँ, जो कि ये गर्म हो रहा है, एंड मैं इसमें डाल दूँगा घी को। तो कढ़ाई गर्म हो चुकी है और मैं अब इसमें घी डालने वाला हूँ और हम घी को गर्म होने देते हैं।
घी जैसे थोड़ी गर्म होने लग गई है, इसको थोड़ा स्टर कर लेते हैं। एंड आप इसको थोड़ा मीडियम फ्लेम में ही पकाएं। जैसे कि देख सकते हैं कि घी गर्म होने लग गया है, घी गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें हम डाल देंगे एक कप हमारा जो है आटा, जो एक कप आटा है हम इसमें अब डाल देंगे। एक कप आटा भी डल गया। अब इसको मिक्स करना चालू करें और इसको मिक्स करते रहना क्योंकि हमको इसमें लम्स क्रिएट होने देने ही नहीं है। आ है क्या खुशबू है इसकी, इतनी मीठी सी, इतनी सौंधी सी, इतनी अच्छी खुशबू है इसकी, मैं आपको एक्सप्रेस नहीं कर पाऊंगा। जैसे देख सकते हैं आप ये लम्स क्रिएट हो रहे हैं, मुझे इसको लम्स क्रिएट करते नहीं रहना है और इसको चलाते रहना है, क्योंकि kada prasad ना जो गुरुद्वारे में भी बनती है वो हमेशा से चर, चलती ही रहती है और तभी उसमें फ्लेवर आता है। हमको इसको उतने देर तक पकाना है जब तक ये थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन ब्राउनिश कलर ना हो जाए। जैसे एक हल्का सा ब्राउनिश कलर देख सकते हैं कि आप आने लग गया है इसको। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा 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 करके पानी डालेंगे। तो हम इसमें एक कप पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके और इसको चलाते रहना है, इसके लम्स नहीं क्रिएट होने देने हमको। देखिए इसके लम्स बिल्कुल क्रिएट होने देने ही नहीं है, बिल्कुल लम्स क्रिएट होने देने ही नहीं है हमको, इसको चलाते ही रहना है। और ये बचा हुआ पानी भी डाल दिया। देखिए आ गया ना हलवे का टेक्सचर आ गया ना, और वो लम्स क्रिएट होने ही नहीं दिया हम लोगों ने, क्योंकि फिर वो जब मुंह में आएगा वो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसको चलाते रहें। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप शक्कर।
वैसे आप अगर चाहें तो इसका आप इसमें चाशनी भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आप दो कप पानी और एक कप शक्कर डाल सकते हैं और उसको जब तक शक्कर उसमें डिज़ोल्व ना हो जाए पानी में, और जैसे ही वो पानी में डिज़ोल्व होने लग जाए तो उसमें वही पानी को, वो जो चाशनी बनाई है वही आप इस kada prasad में डाल के उसका प्रसाद बना सकते हैं, halwa बना सकते हैं। बट शक्कर ऐसी चीज़ है जो बनाते बनाते पिघल जाएगी। एंड मैं चाहता था कि ये वीडियो काफ़ी ईजी हो, ये कोई भी इंसान कोई भी इंसान इसको बहुत आसानी से बना पाए। और हमारा जो kada prasad है वो एकदम रेडी हो चुका है। गैस को मैं कर दूंगा ऑफ और हमारा kada prasad बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल ही रेडी है। आपके सामने है एक बहुत ही सुंदर kada prasad. सो, ये रहा kada prasad जो कि बिल्कुल रेडी है एंड शायद इससे ज़्यादा इसका ऑथेंटिक वर्जन हो ही नहीं सकता है। ना कोई एक्स्ट्रा ड्राई फ्रूट्स डालने हैं हमको इसमें, ना कोई हमको एक्स्ट्रा फ्रेगनेंस डालनी है जैसे कि इलायची या केवड़े का पानी या गुलाब जल का पानी, कुछ नहीं। It is as simple as this. सिर्फ एक ही फ्रेगनेंस है जो कि है देसी घी की खुशबू एंड इसकी वही ऑथेंटिसिटी बढ़ाती है। बाकी सारे ingredients one is to one के रेशियो में, चाहे वो शक्कर हो, पानी हो, आटा हो, सब one is to one ratio में। And it is as simple कि कोई भी बना सकता है। And that's all for this video. If you like this video, please comment down below, like it, share it and subscribe to my channel, hit the bell icon. And please अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप ये जाके रेसिपी ट्राई करें एंड मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको कैसा लगा। एंड that's it, मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूँ कोई नई रेसिपी के साथ। Till then, goodbye and take care.